चलिए स्टूडेंट हम लोग प्रश्नावली दो दशमलव चार के सवालों को सॉल्व करते हैं। तो चलिए स्टूडेंट हम लोग प्रश्नावली पर चलते हैं और प्रश्नावली के सवालों को सॉल्व करते हैं। तो स्टूडेंट यहाँ पर आप लोग Question no. 1 को देखिए, इसमें क्या कहा जा रहा है इसको आप लोग पढ़िए और हल करने का प्रयास कीजिए। तो स्टूडेंट यहाँ पर देखिए क्या कहा जा रहा है, ज्ञात कीजिए। हमें क्या करना है, ज्ञात करना है, हमें सॉल्व करना है। तो चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं और देखते हैं हमारा सोल्यूशन क्या होगा। तो आप लोग फर्स्ट नंबर को देखिए, यहाँ पर हमें क्या करना है, जीरो दशमलव दो को छः से मल्टीप्लाई करना है, छः से गुणा करना है। तो आप गुणा करिए, जीरो दशमलव छः को गुणा करिए, जीरो दशमलव दो को छः से गुणा करिए। देखिए आप लोग अभी दशमलव को डिनाई करिए, दशमलव पर ध्यान मत दीजिए और इसे छः से गुणा करिए दो में, तो छः दूनी क्या हो जाएगा, बारह। अब यहाँ पर देखिए दशमलव कितने अंक बाद लगा है, एक अंक बाद लगा ना दूसरे अंक पर, तो यहाँ पर भी एक अंक बाद आप दशमलव लगा दीजिए और स्टूडेंट यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अभी हम लोग जैसे जैसे करते जाएंगे वैसे वैसे चीजें आप लोगों की समझ में आती जाएंगी। आगे देखिए दूसरे नंबर को, और इस दूसरे नंबर में क्या कहा जा रहा है, आठ को चार दशमलव छह से मल्टीप्लाई करना है, आठ को मल्टीप्लाई करना है चार दशमलव छह से। तो आप गुणा कर लीजिए, आठ को छह से मल्टीप्लाई करेंगे तो आठ छंग हो जाएगा अड़तालीस, हासिल कितना बचा चार। तो आठ को चार से मल्टीप्लाई करेंगे, आठ चौक बत्तीस, और हासिल जो चार बचा था वो क्या हो जाएगा छत्तीस। अब यहाँ पर देखिए दशमलव कितने अंक बाद लगा है, एक अंक बाद ना, तो यहाँ पर भी यहाँ से इधर से आपको दशमलव लगाना स्टार्ट करना है, इस बात का ध्यान रखना है, हमेशा दशमलव इस तरफ से शुरू करना है। तो एक अंक बाद दशमलव लगा दीजिए, हमारे पास क्या आ गया छत्तीस दशमलव आठ, और स्टूडेंट यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। आगे देखिए, चलिए थर्ड नंबर पर चलते हैं और देखते हैं थर्ड नंबर का सॉल्यूशन क्या होगा। थर्ड नंबर को ध्यान से देखिए, दो दशमलव सात एक को हमारे पास क्या है, दो दशमलव सात एक को गुणा करना है किससे, पांच से। तो गुणा कर दीजिए, पांच को एक से गुणा करेंगे तो पांच आ जाएगा, पांच को सात से गुणा करेंगे तो पांच सते पैंतीस, पैंतीस के पांच हासिल तीन, और पांच दूनी दस, और हासिल तीन बच्चों क्या हो जाएगा तेरह। और आगे देखिए क्या हो जाएगा, यहां पर एक दो अंक बाद दशमलव लगा है तो इधर से गिनिए दो अंक, एक दो, और दो अंक बाद आप दशमलव लगा दीजिए। तो हमारे पास क्या आ गया तेरह दशमलव पाँच पाँच, और स्टूडेंट यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। चलिए अब हम लोग चार नंबर पर चलते हैं और देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए हमें क्या दिया गया है, बीस दशमलव एक को हमें मल्टीप्लाई करना है चार से। तो आप मल्टीप्लाई करिए, चार को एक से मल्टीप्लाई करिए तो चार एक के चार, चार को शून्य से गुणा करेंगे तो शून्य आ जाएगा, चार को दो से गुणा करेंगे तो चार दूनी आठ। अब यहाँ पर आप लोग ध्यान से देखिए कितने अंक बाद दशमलव लगा, देखिए एक अंक बाद दशमलव लगा है तो आप भी यहाँ से एक अंक बाद दशमलव लगा दीजिए और यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। चलिए अब हम लोग पाँचवें नंबर पर चलते हैं और देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए पाँचवें नंबर में क्या दिया गया है, जीरो दशमलव जीरो पाँच गुणे में क्या दिया गया है, सात। हल कर लीजिए, सात को पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो सात पचे पैंतीस, पैंतीस के पाँच हासिल तीन, सात शून्य शून्य और शून्य में तीन जोड़ दोगे तो आ जाएगा तीन। अब देखिए यहाँ से दशमलव गिनिए, देखिए एक दो अंक बाद दशमलव लगा, देखिए एक दो अंक बाद दशमलव लगा है तो यहाँ से एक दो अंक बाद आप भी यहाँ पर दशमलव लगा दीजिए और यहाँ पर जीरो लिख दीजिए। तो हमारे पास क्या आ गया, जीरो पॉइंट थ्री फाइव और स्टूडेंट यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। चलिए अब हम लोग छठे नंबर पर चलते हैं और देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। तो छठे नंबर को आप लोग ध्यान से देखिए, इसमें क्या कहा जा रहा है, दो सौ ग्यारह दशमलव जीरो दो को हमें गुणा करना है चार से, तो चार से गुणा कर देते हैं। गुणा करिए, चार दूनी आठ, चार को शून्य से गुणा करेंगे चार हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। चार को हमने एक से गुणा किया तो यहाँ पर चार, फिर इस चार से हमने वन में गुणा किया चार, चार को दो से हमने गुणा किया तो चार दूनी आठ। अब स्टूडेंट यहाँ से आप लोग ध्यान से देखिए, एक दो अंक बाद दशमलव लगाना, यहाँ से देखिए एक दो अंक छोड़ दीजिए और आप उसके बाद दशमलव लगा दीजिए। तो हमारे पास क्या आ गया, आठ सौ चौवालीस दशमलव जीरो आठ और स्टूडेंट यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। चलिए अब हम लोग सातवें नंबर पर चलते हैं और देखते हैं सातवें नंबर का सॉल्यूशन क्या होगा। तो स्टूडेंट आप लोग सातवें नंबर को ध्यान से देखिए, दो गुणे जीरो दशमलव आठ छः क्या दिया गया है, दो गुणे जीरो दशमलव आठ छः। तो आप गुणा कर लीजिए। अगर आप लोग इस तरीके से करने में दिक्कत हो तो आप लोग ऐसे लिखिए जीरो दशमलव आठ छः किड्स मेथड, जैसे आप लोग कक्षा दो में करते थे ऐसे करिए। दो छंग बारह के दो हासिल एक, दो अठे सोलह, एक सत्रह के सात हासिल एक, दो शून्य शून्य एक। अब यहाँ पर देखिए एक दो अंक बाद दशमलव लगा, एक दो अंक बाद आप भी दशमलव लगा दीजिए और हमारे पास क्या आ जाएगा, वन पॉइंट सेवन टू। ठीक स्टूडेंट, और आप देख सकते हैं इस तरीके से ये जो हमारा क्वेश्चन था हमने इसको सॉल्व किया। चलिए अब हम लोग अगले नंबर पर चलते हैं और देखते हैं स्टूडेंट उसका सॉल्यूशन क्या होगा। तो आप लोग Question नंबर दो को ध्यान से देखिए, इसमें क्या कहा जा रहा है। कोई आयत है, यहाँ पर देखिए एक आयत का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी लंबाई पाँच दशमलव सात सेंटीमीटर और चौड़ाई तीन सेंटीमीटर है। तो लिखिए हमें क्या क्या दिया गया है, आयत की लंबाई दी गई, लिखिए आयत की लंबाई कितना दिया गया, पाँच दशमलव सात सेंटीमीटर। आयत की चौड़ाई कितना दिया गया स्टूडेंट, तीन सेंटीमीटर। तो आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लिखिए आयत का क्षेत्रफल। आयत का क्षेत्रफल होता है स्टूडेंट लंबाई गुणे में चौड़ाई। जब हम लोग लंबाई को चौड़ाई से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हमें आयत का क्षेत्रफल मिल जाता है। लंबाई हमें पाँच दशमलव सात सेंटीमीटर दिया गया है और चौड़ाई हमें तीन सेंटीमीटर दिया गया। मल्टीप्लाई कर लीजिए, तीन सते इक्कीस के एक हासिल दो और तीन पचे पंद्रह दो क्या हो जाएगा सत्रह। एक अंक बाद दशमलव यहाँ से लगाइए, यहाँ से गिनिए, एक अंक बाद लगाना लगा दीजिए। और क्षेत्रफल का मात्रा क्या होता है, वर्ग इकाई, तो वर्ग सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है। और स्टूडेंट इस तरीके से आप देख सकते हैं, ये जो हमारा Question no 2 था हमने इसको सॉल्व कर लिया है। चलिए अब लोग अगले नंबर पर चलते हैं और देखते हैं उसका सॉल्यूशन क्या होगा। तो स्टूडेंट आप लोग Question no 3 को ध्यान से देखिए, इसमें क्या कहा जा रहा है, हमें गुणा करना है, हमें ज्ञात करना है। तो चलिए हम लोग ज्ञात करते हैं, चलिए ज्ञात करते हैं। फर्स्ट नंबर में देखिए क्या दिया गया है, एक दशमलव तीन को गुणा करना है दस से, तो गुणा करिए दस से, दस तिया तीस, तीस के शून्य हासिल तीन, ठीक है, और दस एक के दस और हासिल तीन जोड़ दीजिए, कितना आ जाएगा तेरह। देखिए दशमलव एक अंक बाद लगा है ना, तो आप भी एक अंक बाद दशमलव लगा दीजिए, तो हमारे पास क्या आ गया, तेरह आ गया। आगे देखते हैं दूसरे नंबर को, क्या दिया गया, छत्तीस दशमलव आठ। छत्तीस दशमलव आठ को मल्टीप्लाई करना है दस से, तो दस से मल्टीप्लाई करिए, दस अट्ठे अस्सी और अस्सी के शून्य हासिल क्या बचा आठ, दस छंग साठ और हासिल आठ आप जोड़ दोगे तो साठ आठ अड़सठ, हासिल कितना बचा छः, दस तिया तीस और हासिल छः छत्तीस। एक अंक बाद दशमलव लगाना है स्टूडेंट, आप एक अंक बाद दशमलव लगा दीजिए, ठीक है। चलिए यहाँ से आप लोग कुछ देख पा रहे हैं, देखिए जब हम दशमलव दस से मल्टीप्लाई करते हैं दशमलव हमारा एक अंक इधर शिफ्ट हो जा रहा है। देखिए जैसे हमारे पास एक दशमलव तीन था, हमने दस से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास क्या आ जा रहा है तेरह। भाई ये दशमलव शिफ्ट होकर के यहाँ पर चला आ रहा है, तेरह दशमलव जीरो हो रहा ना, तो दशमलव शिफ्ट हो गया यहाँ पर। अब जैसे अगर हम इस तरीके से लिखें बारह दशमलव चार, इसको दस से मल्टीप्लाई करें तो हमें गुणा करने की जरूरत नहीं है, ऐसे हम डायरेक्टली एक सौ चौबीस लिख सकते हैं। देखिए ये जो दशमलव हमारा यहाँ पर एक अंक शिफ्ट हो जाएगा दस से जब गुणा करते हैं तो हमारे पास आ जाएगा एक सौ चौबीस दशमलव जीरो, जिसे हम एक सौ चौबीस पढ़ेंगे, ठीक है स्टूडेंट। चलिए आगे देखिए, जैसे यहाँ पर देखिए थर्ड नंबर में हमें दिया है एक सौ तिरपन दशमलव सात, एक सौ तिरपन दशमलव सात, और आप इसे किससे गुणा कर रहे हो, दस से। तो जब दस से गुणा करते हैं ना तो ये जो दशमलव हमारा एक अंक इधर शिफ्ट हो जाएगा, देखिए एक अंक छोड़ के लगेगा।
तो एक सौ तिरपन ऐसे लिखिए, अब दशमलव लगा करके ज़ीरो। आप गुणा करोगे तो यही आएगा। तो हमारा जब दस से मल्टीप्लाई करते दशमलव एक अंक दाहिनी तरफ़ शिफ्ट होता है, ठीक है? देखिए दाहिनी तरफ़ शिफ्ट हो रहा है। आपका दाया कौन सा है? इधर ही होगा, ये बाया होता है। जब दस से गुणा करते दशमलव हमारा एक अंक इधर शिफ्ट हो, दस से गुणा करते दशमलव एक अंक इधर शिफ्ट होता है। चलिए आगे देखिए, यहाँ पर चार नंबर को आप लोग ध्यान से देखिए। चार नंबर में क्या कहा जा रहा है? एक सौ अड़सठ, एक सौ अड़सठ दशमलव ज़ीरो सात को आप मल्टीप्लाई करो दस से। तो अभी हमने कहा, क्या कहा? जो हमारा दस से जब मल्टीप्लाई करते दशमलव यहाँ पर है, एक अंक दाईं ओर शिफ्ट होगा, तो शिफ्ट होकर के यहाँ पर आ जाएगा। देखिए क्या हो जाएगा, एक सौ अड़सठ और अब हो जाएगा सोलह सौ अस्सी, यहाँ पर दशमलव लगेगा ज़ीरो और सात के बीच में। तो ऐसे आप लगा दीजिए, मल्टीप्लाई करना कितना आसान हो गया। देखिए जब हम दस से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो एक अंक शिफ्ट कर दीजिए। आगे देखते हैं, या फिर आप लोग इस बेसिक मेथड से अप्लाई करना। पाँचवें नंबर को ध्यान से देखिए, और जब हमारे पास मास्टर कॉन्सेप्ट है स्टूडेंट, हम लोग बेसिक मेथड क्यों अप्लाई करें बताइए। तो आप लोग इस मास्टर कॉन्सेप्ट को अप्लाई करना। आगे देखिए, पाँचवें नंबर में इकतीस दशमलव एक है, कितना है? इकतीस दशमलव एक गुणे में क्या है? सौ है। अब देखिए जब हमारा दस से मल्टीप्लाई करते हैं स्टूडेंट, तो जैसे यहाँ पर दशमलव है तो एक अंक शिफ्ट होता है, ठीक है। लेकिन जब हम सौ से मल्टीप्लाई कर देते हैं दशमलव हमारा दो अंक शिफ्ट होता है। अब दशमलव जैसे यहाँ पर है ना, तो एक अंक छोड़िए, दूसरा अंक छोड़िए, तब लगेगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर देख लीजिए, इकतीस दशमलव एक को आपको सौ से गुणा करना है, तो हमारे पास यहाँ पर क्या जगह देखिए इकतीस दशमलव एक है, तो एक अंक हमने शिफ्ट किया, लेकिन अभी भी हमारे पास दस बचा है, तो फिर यहाँ पर जीरो लगाइए, फिर दशमलव लगेगा। तो हमारे पास क्या हो जाएगा स्टूडेंट, इकतीस सौ दस। आप लोग मल्टीप्लाई करना चाहते हैं तो मल्टीप्लाई करके हम आपको दिखाई देते हैं। जैसे यहाँ पर इकतीस दशमलव एक है, इसको आप सौ से गुणा करना चाह रहे हो तो सौ से गुणा करिए, सौ एक के सौ के शून्य, हासिल कितना बचा? सौ एक के सौ के शून्य, हासिल दस बचा। सौ एक के सौ हासिल दस जोड़ोगे तो एक सौ दस हो जाएगा, और एक सौ दस के शून्य हासिल ग्यारह, सौ तिया तीन सौ, और तीन सौ में आप ग्यारह जोड़ोगे तो तीन सौ ग्यारह हो जाएगा। देखिए एक अंक बाद दशमलव लगाना है तो यहाँ से यहाँ पर अगर दशमलव नहीं लिखा तो यहाँ पर होता है, ठीक है। तो दशमलव हमारा एक अंक शिफ्ट होकर के यहाँ पर आ जाएगा, हमारे पास इकतीस सौ दस दशमलव जीरो ऐसे हो जाएगा। तो आप लोग ऐसे भी कर सकते हैं। चलिए अब लोग छठे नंबर पर चलते हैं और मल्टीप्लाई करते हैं।
तो स्टूडेंट आप लोग छठे नंबर को ध्यान से देखिए, इसकी बात हो रही है। तो यहाँ पर ध्यान से देखिए, हमारे पास क्या है, एक सौ छप्पन दशमलव एक, ठीक स्टूडेंट, और मल्टीप्लाई करना है जीरो से। तो चलिए यहाँ पर हम आपको एक तरीका और सिखाते हैं ब्रेक करके। देखिए यहाँ पर जैसे एक सौ छप्पन दशमलव एक है तो सौ को हम क्या लिख सकते हैं, दस गुणे दस लिख सकते हैं स्टूडेंट। चलिए तो यहाँ पर देखिए दस से जब आप मल्टीप्लाई करोगे दशमलव हमारा एक अंक शिफ्ट होकर के यहाँ पर आ जाएगा, तो हमारे पास क्या हो जाएगा पंद्रह सौ इकसठ। फिर मल्टीप्लाई कैसे करना है दस से, तो जब पंद्रह सौ इकसठ जैसे आपको पास दो होता है ना, दस से मल्टीप्लाई करते तो क्या होता है बीस, यहाँ पर जीरो बढ़ जाता है। तो पंद्रह सौ इकसठ है, इसको आप दस से मल्टीप्लाई करोगे तो पंद्रह हजार छः सौ दस हो जाएगा, ठीक है, और यही हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं सातवें नंबर पर। देखिए सातवें नंबर में क्या दिया गया है, तीन दशमलव छः दो को गुणा करना है सौ से, तो आप सौ से गुणा कर दीजिए। अब देखिए सौ से गुणा करना है, दो अंक दशमलव शिफ्ट होगा। दस से गुणा करते दशमलव एक अंक दाहिनी तरफ जाता है, सौ से गुणा करते दशमलव दो अंक दाहिनी तरफ जाता है, दाहिनी तरफ यही दाया होगा, तो एक अंक यहाँ और दूसरा अंक यहाँ, और इसके बाद दशमलव लगेगा, हमारा हो जाएगा तीन सौ बासठ, ठीक है स्टूडेंट, और यही आंसर हो जाएगा। आठवें नंबर को देखिए, आठवें नंबर में स्टूडेंट देखिए क्या कहा जा रहा है, तिरालीस दशमलव जीरो सात, क्या है तिरालीस दशमलव जीरो सात को मल्टीप्लाई करना है सौ से, तो मल्टीप्लाई कर दीजिए। सौ से करोगे दशमलव कितना अंक शिफ्ट होगा, दो अंक, एक अंक ये हो गया और दूसरा अंक ये हो गया, इसके बाद लगेगा, तो यहाँ पर लगा दीजिए जीरो सात के बाद दशमलव लगाइए, जीरो लिख दीजिए। तो इस तरफ कुछ लिखने की जरूरत है नहीं, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो तिरालीस जीरो सात, और यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर। आगे देखते हैं नौवें नंबर पर चलते हैं। नौवें नंबर में देखिए क्या दिया गया है, जीरो दशमलव पाँच को मल्टीप्लाई करना है दस से, तो दस से मल्टीप्लाई करेंगे दशमलव एक अंक किधर शिफ्ट होगा, दाहिनी तरफ, तो यहाँ से दशमलव हमारा यहाँ पर आकर के लगेगा, हो जाएगा पाँच, और स्टूडेंट यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। चलिए अब हम लोग अगले नंबर पर चलते हैं, इसके दसवें नंबर पर, और देखते हैं दसवें नंबर का सोल्यूशन क्या होगा। तो दशमलव का मल्टीप्लाई कैसे करते हैं स्टूडेंट आप लोग समझ गए होंगे। चलिए 0.08 को आपको मल्टीप्लाई करना है दस से, बेसिक मेथड आप अप्लाई कर दीजिए या फिर जैसे ठीक पड़े आप वैसे करिए। देखिए दस से गुणा कर रहे हैं दशमलव एक अंक हमारा शिफ्ट होगा, तो जीरो के बाद और आठ के बीच में लगेगा, तो जीरो के बाद आठ के बीच में लगा दीजिए, क्या आ जाएगा जीरो दशमलव आठ।
ठीक है स्टूडेंट, चलिए ग्यारहवें नंबर पर चलते हैं और देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या होगा। तो जीरो पॉइंट नाइन को मल्टीप्लाई करना हंड्रेड से, ठीक है, नहीं समझ पा रहे हो कैसे करना, तो चलिए जीरो दशमलव नौ है, आपको दिख रहा है कि एक अंक बाद दशमलव, देखिए एक अंक शिफ्ट करना पड़ेगा, यहाँ पर लिख लीजिए दस गुणे दस, ठीक है, जीरो दशमलव नौ को दस से मल्टीप्लाई करोगे दशमलव एक अंक शिफ्ट हो जाएगा और हमें मिल जाएगा नौ, और नौ को दस से मल्टीप्लाई कर दोगे नौ धाम क्या हो जाएगा नब्बे। आप लोग डायरेक्टली दो अंक शिफ्ट कर देते। चलिए यहाँ पर देखते हैं बारह नंबर को, इसमें क्या दिया गया है, जीरो पॉइंट जीरो थ्री को मल्टीप्लाई करना है एक हजार से। ठीक है स्टूडेंट, हमें दिख रहा है दशमलव बारह दो अंक शिफ्ट होगा, तो इसे हम कैसे करेंगे, देखिए हम डायरेक्टली तीन अंक शिफ्ट कर सकते हैं, लेकिन आपको समझाना है ना स्टूडेंट, तो इसलिए देखिए zero point zero three into में सौ धाम कितना होता है एक हजार, तो आप ऐसे कर लीजिए। अब दो अंक शिफ्ट करेंगे तो हमें तीन मिल जाएगा, और तीन गुणे दस करेंगे बच्चों तो हमें तीस मिल जाएगा। ठीक है, चलिए आप देख सकते हैं बच्चों इस तरीके से जो हमारा तीन नंबर था हमने इसको सॉल्व कर लिया है। चलिए अब हम लोग अगले नंबर पर चलते हैं और देखते हैं उसका सॉल्यूशन क्या होगा। तो स्टूडेंट आप लोग Question no. चार को ध्यान से देखिए, इसमें क्या बात कही जा रही है। एक दोपहिया वाहन एक लीटर पेट्रोल में पचपन दशमलव तीन किलोमीटर की दूरी तय करता है। एक लीटर तेल में आप कहते हो ना हमारी गड़िया एक लीटर में साठ किलोमीटर जाती है, तो हम कहें दस लीटर, दस लीटर में कितना किलोमीटर जाएगी, तो आप कहोगे भैया साठ गुणे दस छह सौ किलोमीटर चली जाएगी। हम कहें अगर दो लीटर में कितना जाएगी, तो आप कहोगे साठ गुणे दो बराबर एक सौ बीस लीटर में हमारी चली जाएगी, भाई एक सौ बीस किलोमीटर चली जाएगी। तो यहाँ पर इनकी गाड़ी कितने किलोमीटर जा रही है एक लीटर तेल में, पचपन दशमलव तीन किलोमीटर। समझ गए हमें करना क्या है, हल करिए। एक दोपहिया वाहन एक लीटर में पचपन दशमलव तीन किलोमीटर लिखिए, एक लीटर तेल में चली गई दूरी, पेट्रोल है, ठीक है, पेट्रोल लिख देते हैं। एक लीटर पेट्रोल, एक लीटर पेट्रोल में चली गई दूरी, एक लीटर पेट्रोल में चली गई दूरी स्टूडेंट कितनी है, पचपन दशमलव तीन किलोमीटर, ठीक है। तो दस लीटर में कितना जाएगी लिखिए, दस लीटर में तय की गई दूरी, एक लीटर में पचपन दशमलव तीन किलोमीटर तो दस लीटर में दस गुणे पचपन दशमलव तीन किलोमीटर। दस से मल्टीप्लाई करिए तो ये जो दशमलव एक अंक इधर शिफ्ट हो जाएगा, हमारे पास आ जाएगा पाँच सौ तिरपन किलोमीटर। ठीक है स्टूडेंट, और बच्चों आप देख सकते हैं इस तरीके से ये जो हमारा Question है हमने इसको सॉल्व कर लिया है। तो चलिए स्टूडेंट आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.